बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन से पहले जो भी कठिन आउटलाइन वाक्यांश आ रहे हैं उसको मैं बना के बता रहा हूँ, उसकी आप प्रैक्टिस करें, उसके बाद डिक्टेशन देता हूँ। इस बात पर विचार किया जाए, इस ब को आधा करें, पर इस बात पर विचार किया जाए, इस बात पर विचार किया जाए। इस बारे में, इसका सब चिन्ह है, इसको बर लगा दें और में लगा दें। इस बारे में समझते हैं कि, समझते हैं और कि। इस बात पर विचार करना चाहिए, इस बात आधा करें, पर विचार करना चाहिए। मालूम है कि, मालूम का सब चिन्ह है, उसी में है कि लगा दीजिए। बिजली बोर्ड, बिजली का सब चिन्ह है, बिजली और बर आधा कर दें, बिजली बोर्ड। अच्छी तरह से समझ गए हैं, अच्छा का सब चिन्ह है, तरह से समझ, समझ गए हैं, अच्छी तरह से समझ गए हैं। मैं समझता हूँ कि, मैं समझता हूँ कि मैं हूँ कि करें सिर्फ, इससे आपको पढ़ना है। मैं समझता हूँ कि इस बात के प्रति, इस बात को आधा करें के प्रति। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम, ग्रामीण विद्युतीकरण और न से काट दें निगम। बताया गया है, बताया गया है कि समय समय पर, एक समय लिखें, दूसरे समय को बड़ा कर दें। के संबंध में, के का सब चिन्ह है, सम और में लगा दें। राज्य सरकार, राज्य करके सरकार बना दें। अपने आप को, अपने आप को। आगे देखें, किया जा सकता है, किया जा सकता है। इस पर विचार करना है, इस पर विचार करना है। सहकारी संगठन, सहकारी को बड़ा कर दें और स ग न करके सहकारी संगठन। निजी क्षेत्र, निजी और एस टी आर लूप लगा दें, इससे क्षेत्र पढ़ेंगे। सहकारी समिति, सहकारी करके स कर दे समिति। इस बात को लेकर, इस बात को आधा कर दे, को लेकर को डबल कर दें। इसके परिणाम स्वरूप, इसके परिणाम और स्वरूप का सब चिन्ह लगा दें। सहकारी संस्था बड़ा करके स था लगा दें। यहाँ समिति में स था लगाया, यहाँ स था लगाया। पैदा कर सकी है, लाइन को टच करके पैदा कर सकी है। काम कर रहे हैं, कर रहे हैं बनाएँ और आगे कम काम की बिंदी लगा दें। काम कर रहे हैं। कुल मिलाकर, कल और मल को डबल कर दें, कुल मिलाकर। ऐसा करने में, ऐसा करने में उल्लेखनीय रूप से, उल्लेखनीय रूप से कुछ हद तक, कुछ का सब चिन्ह है, हा को आधा करें और त को आधा कर दें, कुछ हद तक। बेहतर, बेहतर को डबल कर दें, बह तर डबल और अंग लगा दें इसको और स लगा दें, बेहतर ढंग से। तो बच्चों ये हुई आपकी आउटलाइन। अब इसकी मैं एक बार आपको प्रैक्टिस करवा देता हूँ, फिर डिक्टेशन देता हूँ। इस बात पर विचार किया जाए, इस <clears throat> बारे में <clears throat> समझते हैं कि इस बात पर विचार करना चाहिए। मालूम है कि बिजली बोर्ड अच्छी तरह समझ गए हैं। मैं समझता हूँ कि इस बात के प्रति ग्रामीण विद्युतीकरण निगम बताया गया है कि समय समय पर के संबंध में राज्य सरकार अपने आप को आगे देखें किया जा सकता है। इस पर विचार करना है। सहकारी संगठन, निजी क्षेत्र, सहकारी समिति इस बात को लेकर इसके परिणाम स्वरूप सहकारी संगठन, सहकारी संस्था पैदा कर सकी हैं, काम कर रहे हैं। कुल मिलाकर ऐसा करने में उल्लेखनीय रूप से कुछ हद तक बेहतर ढंग से। बच्चों ये मैंने आपको आउटलाइन बताई। अब इसका डिक्टेशन लें। इस डिक्टेशन में जो आउटलाइन आ रही है उसको आप सौ की स्पीड से लिखेंगे। अब मैं उस डिक्टेशन को बोलता हूँ सौ की स्पीड से। Yes start. इस महत्वपूर्ण बैठक में मैं चाहूँगा कि इस बात पर विचार किया जाए कि क्या उत्पादन और वितरण को अलग किया जा सकता है। हम इस बारे में सोचते रहे हैं। यह एक सुझाव हमें मिला है। अब आपको इस पर विचार करना है। हम समझते हैं कि बिजली की चोरी और अनियमितताएँ अधिकांशतया वितरण में होती हैं तथा इस पहलू को मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। हमें इस बात पर विचार करना चाहिए कि क्यों न वितरण का काम हम सहकारी संगठनों या निजी क्षेत्र को सौंप दें। हमें मालूम है कि ग्रामीण विद्युतीकरण बोर्ड ने ब्लॉक या तालुका विशेष में बिजली के वितरण का काम किसानों द्वारा बनाई गई सहकारी समिति को सौंपा था और कुछ मामलों में तो मुझे मालूम है कि उन्होंने अच्छा काम किया है। अन्य स्थानों पर भी वे <clears throat> बिजली बिजली बोर्डों से बुरे भी नहीं रहे हैं। तो यदि तुलना करें तो इन सहकारी संगठनों ने अच्छा काम किया है तथा सहकारी संगठनों के सदस्य इस बात को चूँकि वे स्वयं किसान हैं तथा बिजली के लाभार्थी हैं, अच्छी तरह समझ गए हैं कि वह मुफ़्त में मिलने वाली नहीं है तथा मुफ़्त बिजली या बहुत ही कम दरों पर बिजली की बात तो ऐसे ही है जैसे पैसे पैसे को तो हम पकड़ कर रखें और रुपयों की परवाह न करें। अंततः इसके परिणाम स्वरूप किसान को ही नुकसान होना है। उन्हें पर्याप्त बिजली नहीं मिलेगी और अपनी सहकारी संस्था चलाने के लिए पर्याप्त धन नहीं मिलेगा। मैं समझता हूँ कि ये सहकारी संस्थाएँ इस बात के प्रति जागरूकता पैदा कर सकी हैं। मैंने ग्रामीण विद्युतीकरण निगम से इस बारे में रिपोर्ट मांगी है कि वे कैसे काम कर रहे हैं, क्योंकि मुझे बताया गया है कि कुल मिलाकर उन्होंने अच्छा काम किया है। यह बताना तो बड़ा आसान होता है कि उनका काम ठीक नहीं रहा। कुछ भी तब तक ठीक नहीं होगा जब तक कि हम ठीक करेंगे नहीं, समय समय पर उनकी समस्याओं पर विचार नहीं करेंगे, जहाँ भी कठिनाई <clears throat> होगी उनकी मदद नहीं करेंगे। यदि हम ऐसा करने में असमर्थ रहते हैं तो हमें उनकी आलोचना करने का और यह कहने का कि उनका काम ठीक नहीं है, कोई अधिकार नहीं है। अतः जल्दी ही इस पहलू पर फिर से विचार करेंगे और आपको बताएँगे कि यह प्रयोग कहाँ तक सफल हुआ है। चीनी मिलों के संबंध में तो यह प्रयोग उल्लेखनीय रूप से सफल रहा है। जब राज्य सरकारें चीनी मिलों को चला रही थीं तो शायद ही उनकी प्रगति संतोषजनक रही हो। जब किसानों की सहकारी संस्थाओं के हाथों में उनकी बागडोर थमा दी गई, केवल महाराष्ट्र में ही नहीं, जहाँ यह परंपरा अत्यंत अच्छी व पुरानी रही है, उन राज्यों में भी यदि किसानों की ही सहकारी समितियाँ हैं तो उन्होंने अच्छा काम किया है। कुछ हद तक वे अपने लाभों, हानियों, त्यागों आदि को समायोजित कर पाए हैं तथा वे अन्य क्षेत्रों की सहकारी समितियों की तुलना में अपने आप को बेहतर ढंग से जीवित रख पाए हैं। इसलिए मैं समझता हूँ स्वयं लाभार्थी किसानों को सहकारी संस्था या कोई और संगठन बनाने दिया जाए। बच्चों, अब इसकी आउटलाइन भी बता देता हूँ मैं आपको। एक बार डिक्टेशन को अच्छे से देख लें, अच्छे तरीके से। इसकी आउटलाइन भी देख लें। बच्चों, अगर आपको आउटलाइन पसंद आती है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपके पास डायरेक्ट डिक्टेशन और एडवांस आउटलाइन आती रहे। धन्यवाद।